दीपावली का पर्व 31 अक्टूबर को मनाया जाए या फिर 1 नवंबर को, इसे लेकर मतभेद चल रहा है। दीपावली कार्तिक कृष्ण पक्ष प्रदोष व्यापिनी अमावस्या को मनाई जाती है। निर्णय सागर पंचांग के अनुसार इस साल कार्तिक अमावस्या 31 अक्टूबर को दिन तीन बजकर चौपन मिनट से प्रारंभ होगी। यह 1 नवंबर को शाम छह बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त होगी। इस स्थिति में अमावस्या तिथि दो दिन प्रदोष काल में है। दृश्य गणित से निर्मित सभी पंचांगों में 1 नवंबर को ही लक्ष्मी पूजन शास्त्र सम्मत माना गया है। धर्म शास्त्रों के अनुसार यदि दो दिन अमावस्या प्रदोष व्यापनी हो तो दूसरे दिन वाली अमावस्या में ही दीपावली मनाई जानी चाहिए। इस तर्क के पीछे पितृ कार्य भी हैं। पितृदेव पूजन के बाद ही लक्ष्मी पूजन करना उचित माना जाता है। पितृदेव पूजन से आशय 31 अक्टूबर को सुबह अभ्यंग स्नान, देव पूजन और दोपहर में पावन कर्म है। यदि दीपावली 31 अक्टूबर को मनाई जाए तो ये सभी कर्म लक्ष्मी पूजन के बाद होंगे, जो शास्त्रोक्त नहीं होगा। अतः दूसरे दिन दीपावली मनाना शास्त्र सम्मत माना जाएगा। निर्णय सिंधु प्रथम परिच्छेद के पेज 26 पर निर्देश है कि जब तिथि दो दिन कर्म काल में हो तो निर्णय युग्मानुसार ही होगा। अमावस्या और प्रतिपदा का युग्म शुभ माना गया है, अतः प्रतिपदा युक्त अमावस्या महान फल देने वाली होती है। निर्णय सिंधु के द्वितीय परिच्छेद के पेज 300 पर लेख है, दंडेक रजनी योगे दर्श शांतु परे हवि तदा विहाय पूर्वे दयु परे हनि सांख्य रात्रिका। अर्थात यदि अमावस्या दो दिन प्रदोष व्यापनी है तो अगले दिन करना चाहिए। तिथि निर्णय में उल्लेख है कि इयम प्रदोष व्यापनी साया दिन द्वये स्वत्व अस्ते परा, अर्थात यदि अमावस्या दोनों दिन प्रदोष को स्पर्श न करे तो दूसरे दिन ही लक्ष्मी पूजन करना चाहिए। इसका अर्थ यह भी है कि दोनों दिन प्रदोष को स्पर्श करे तो लक्ष्मी पूजन दूसरे दिन ही करना चाहिए। 1 नवंबर को अमावस्या साकल्यापादिता तिथि होगी, जो पूरी रात्रि और अगले दिन सूर्योदय तक मानी जाएगी। 1 नवंबर को पूरे प्रदोष काल, वृषभ लग्न व नीतीश में श्री लग्न में लक्ष्मी पूजन किया जा सकता है। इसलिए दिवाली पर्व और लक्ष्मी पूजन 1 नवंबर 2024 को मनाना शास्त्रोक्त माना जाना चाहिए।